मनोज जी, 28 उम्र, नोएडा से, आईटी इंजीनियर हैं। उनका एक प्रश्न है, मेरे परिवार वाले, ख़ास तौर से माता-पिता कहते हैं कि तुम्हें अलग से गुरु बनाने की क्या ज़रूरत है, हमारे खुद के गुरु महाराज हैं, उनको क्यों नहीं मानते। मेरा उनके साधना मार्ग में मन नहीं लगता, तो उनके मार्ग पर क्या चलूं, घर वालों को कैसे समझाऊं, कृपा बताएँ।
इस प्रश्न में कुछ दो तीन लेयर्स हैं और ये प्रश्न बहुत मित्रों का हो सकता है, सिर्फ मनोज जी का नहीं। इसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। एक सुंदर बात जो भारत के कल्चर में है, जो भी हमारे भीतर आध्यात्म की पुकार आ रही है, आध्यात्म की तरफ, परमात्मा की तरफ कोई एक चाह हमारे भीतर जाग रही है, ये हमारे परिवार वालों के ही संस्कार हैं जो हम तक पहुँचे हैं। ये हमारे परिवार वालों के जो गुरु महाराज हैं, जिनको भी हमारे परिवार वाले मानते आए हैं, ये उन्हीं की लीनिएज से ये संस्कार हमारे तक पहुँचे हैं और आज हमारे भीतर आध्यात्म के प्रति, जीवन के प्रति इस तरह के प्रश्न उत्पन्न हो रहे हैं। तो पहली बात कि जो भी यात्रा हमारे परिवार वालों ने की या कर रहे हैं आध्यात्म की, हमारे भीतर उनके प्रति या उनके किसी भी गुरु के प्रति कोई निरादर ना हो, कोई निराकार ना हो, कोई कोई ऑपोजिशन ना हो। ये पहली बात हमें याद रखनी है। दूसरी बात हमें याद रखनी है, क्योंकि उन्हीं के गुरु महाराज और उन्हीं की साधना के संस्कार आज हमें साधना की तरफ प्रेरित कर रहे हैं, तो उसका धन्यवाद भी हमेशा मन में बना रहे। ये दूसरी बात हम याद रखें। अब जहाँ तक हमारी व्यक्तिगत साधना की बात है, इस पृथ्वी पे हर व्यक्ति बहुत ही यूनिक है। हम सब अलग-अलग तरह से, परमात्मा ने हम सबको अलग-अलग तरह से गढ़ा है और शायद इसी वजह से भारत में लाखों करोड़ों देवी देवताओं और मतों का एक समागम रहा है जिसको हम सनातन बोलते हैं। ये इसी वजह से रहा क्योंकि हम सब यूनिक हैं, हम सब की प्रवृत्तियाँ यूनिक हैं। हम अपनी प्रवृत्ति के अनुसार अपने गुरु, अपनी यात्रा, अपने भगवान, अपने साधना के पथ को चुनें और ये फ्रीडम सबके पास होना चाहिए इस पृथ्वी पे। आध्यात्म ऐसा विषय नहीं है कि जैसा आपके परिवार में चला आ रही है प्रथा आप उसी को फॉलो करेंगे। आपकी खुद की आपको यूनिक मार्ग जो भी आपके भीतर से, आपके हृदय से मैच करता हो, वो आपको खोजना होता है और ये सब हर व्यक्ति की व्यक्तिगत खोज है। तो बात साधना हर व्यक्ति की एक बहुत ही व्यक्तिगत खोज है। संस्कार मिलेंगे आपको माता-पिता से, उसका उसका थैंकफुलनेस हो, उसके प्रति कोई ऑपोजिशन ना हो, बट आपको अपना मार्ग खुद ढूंढना होगा, वो बहुत व्यक्तिगत विषय है।
अब थोपा थापी का तो खेल चलता नहीं है इसमें। जो भी आपके परिवार वालों के गुरु महाराज हैं, प्रथा है, आप अगर वो आपके भीतर कनेक्ट नहीं कर पा रहा तो आप उस पर चल नहीं पाएंगे। अब प्रश्न ये आता है कि घर वालों को कैसे समझाएं। मुझे लगता है इसमें कुछ समझाने वाली बात नहीं है। जिस दिन आपकी यात्रा, जो भी यात्रा आप चूज़ करते हैं, वो आपके भीतर फलित होने लगेगी, आपके घर वालों को उसके परिणाम दिखने लगेंगे और वो परिणाम देख के एक दिन ऐसा आएगा जिस दिन वे खुद इस बात को मानेंगे कि जो भी यात्रा, जो भी पथ, जो भी गुरु, जो भी संप्रदाय आपने चूज़ किया वो आपके लिए एकदम सही था। तो जैसे अंग्रेज़ी में बोलते हैं ना, the proof is always in the pudding. तो मेरा आपसे ये कहना होगा कि उनको समझाने की चेष्टा भी मत करें अभी, क्योंकि जिस लेवल पे अभी आप हो साधना के, आपके समझाने के सभी प्रयास विवाद में कन्वर्ट हो जाएंगे। ये मैं अक्सर देखता हूँ बहुत सारे साधक मित्रों के साथ, वे अपने घर परिवार वालों को समझाने की कोशिश करते हैं, इंटेंशन अच्छी है, बट भीतर साधना की स्टेबिलिटी नहीं है, जड़ें नहीं हैं अभी साधना के भीतर, और हर अच्छी इंटेंशन भी एक विवाद का रूप ले लेती है। तो वो प्रयास ही मत करो, वो गलती मत करना, क्योंकि विवाद से दरवाजे खिड़कियां बंद हो जाते हैं हृदय के, और इस पथ पे हमें किसी के भीतर के भी दरवाजे खिड़कियों को बंद नहीं करना है। अब ये प्रश्न था आपका कि घर वालों को कैसे समझाऊं। एक तरीका ये है कि ये, ये वीडियो उनको दिखाएं। हो सकता है इस वीडियो को देख के, मेरी वाणी सुन के, मेरा विचार सुन के उनको ये बात स्वयं समझ में आ जाएगी। और नहीं आए तो थोड़ा इंतज़ार करें, थोड़ा पेशेंस रखो, सारा फोकस अपने गुरु, अपनी साधना, अपनी यात्रा में लगाइए। जैसे जैसे फूल खिलेंगे महक घर वालों तक पहुंचेगी। वो प्रेम करते हैं आपसे, आपके ऑपोजिशन में नहीं है। हाँ, महक नहीं मिल रही उनको अभी। तो जितना प्रयास करोगे, जितना साधना में गहरे डूबोगे आप, उतनी महक फैलेगी। और इस पृथ्वी पे महक हर आदमी पकड़ पाता है। इस पृथ्वी में प्रकृति ने एक बड़ा अद्भुत खेल रचा है, जिसके भीतर भी धर्म की, आध्यात्म की या साधना की के फूल खिलने लगते हैं, उसकी खुशबू कठोर से कठोर व्यक्ति के हृदय तक पहुंचती है, खुशबू पहुंचती है। इस बात को जानें, इस बात को मानें, इस बात पे विश्वास करें और इस बात की तरफ बढ़ने का प्रयास करें। मुझे लगता है ये आपकी बहुत मदद करेगा।
ऋषभ जी मुंबई से बैंक में जॉब करते हैं। उन्होंने पूछा है, परिवार में घर गृहस्थी में रहते हुए साधना के मार्ग पर कैसे चलूं? मेरे घर वाले मेरी साधना को समझते नहीं हैं और सहयोग के बदले विरोध ही करते हैं। बार-बार कोशिश करने के बावजूद भी ऐसा लगता है कि यहाँ मेरी साधना में गति नहीं हो रही। ऐसी स्थिति में क्या करूं?
कोई एक ऐसा व्यक्ति मुझे ढूंढ के बताइए, इतिहास में सर्च कीजिए जाके, जिसके परिवार वालों ने सपोर्ट किया उसकी साधना में। ऐसा कभी किसी के साथ हुआ नहीं है। और ऐसा नहीं कि ये आप ही के परिवार वाले ज़्यादा दुष्ट हैं जो आपकी साधना को में ऑपोजिशन ला रहे हैं। ये प्रकृति का नियम है। जी हाँ, आप बुद्ध की साधना देखें, परिवार वालों ने अपोज किया था, साथ तो नहीं दिया, इसलिए उनको जाना पड़ा था। ये प्रकृति का नियम है, मैंने बोला। क्यों बोला? इसके इसके रीजंस हैं। दो ऑपोजिट्स हैं जीवन में, सहयोग और विरोध। ये हमारी ईगो है, हमारा अहंकार है जो बोलता है कि भाई अगर मैं सही रास्ते पे चलने लगा हूँ, जो मुझे सही रास्ता लग रहा है, तो सारी दुनिया को मेरे को सहयोग देना चाहिए, लोगों को खड़े होकर मेरा स्वागत करना चाहिए, तालियां बजानी चाहिए कि अरे वाह आप तो साधना के मार्ग पे चल पड़े। ऐसा कोई नियम नहीं है। और प्रकृति ने ये सही ही किया है कि आपको विरोध मिल रहा है। ये सुनने में आपको बात थोड़ी अजीब सी लगेगी, क्योंकि जैसा मैंने पहले बोला, जीवन में दो ऑपोजिट फोर्सेस हैं, सहयोग की और विरोध की। और कोई भी पेड़ जिसको अपनी जड़ों को मजबूत करना है, अगर आंधियां नहीं चलेंगी तो वो जड़ें मजबूत नहीं होंगी, खोखला, हल्का, ढीला, कमज़ोर रह जाएगा वो वृक्ष। प्रकृति चाहती है कि साधना में आपकी जड़ें मजबूत हों, और वो मजबूती के लिए थोड़ा विरोध ज़रूरी है। अगर सब जगह से आपको सपोर्ट मिलने लगेगा, एनकरेजमेंट एनकरेजमेंट मिलने लगेगी, तो ये जो विरोध, जो नेगेटिव फोर्स है जो आपकी जड़ों को मजबूत करती है, जैसे हम शरीर के विज्ञान में देखते हैं ना, जब कोई बाहर से नेगेटिव वायरस हमारे शरीर में आता है तो शरीर की इम्यूनिटी बढ़ जाती है। शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए बाहर से पैथोजन का आना बड़ा ज़रूरी है, यानी उस विरोध का आना शरीर में बड़ा ज़रूरी है। अगर विरोध नहीं आया शरीर में तो आपकी इम्यूनिटी कभी अच्छी नहीं बनेगी। इसका प्रमाण ये है कि कभी भी जब भी आप देखते हैं कि कुछ विदेशी मित्र पहली बार भारत में आते हैं तो सबसे पहले आते ही जो होता है ना, उनका पेट खराब हो जाता है। पेट इसलिए ख़राब होता है क्योंकि यहाँ के वातावरण में जिस तरह के पैथोजेंस हैं, उनके शरीर में उसको डील करने की इम्यूनिटी नहीं है। उनके जीवन में शायद उनको पैथोजन से उतना विरोध नहीं मिला, उन्होंने बहुत सैनिटाइज करके रखा अपना एटमॉस्फेयर। साधना में भी यही रूल अप्लाई होता है। आपको सैनिटाइज एनवायरनमेंट नहीं चाहिए जहाँ हर चीज़, हर व्यक्ति आपको सपोर्ट कर रहा है। आपको ज़रूर ऐसे लोग चाहिए जो आपका विरोध करें। उसी से तो पता चलेगा कि आपका रिजॉल्व कितना है परमात्मा को पाने का, आपके भीतर की पुकार कितनी है। और दूसरा नियम भी बताता हूँ आपको, जितना विरोध होता है उतना आपके भीतर की प्यास बढ़ती है।
ये हमारे यंग मित्र अच्छी तरह से जानते हैं। जब वो स्कूल कॉलेज बड़े होते हैं, उनका प्रेम होता है किसी से। जितना ऑपोजिशन मिलता है लोगों से उनको प्रेम में, उतना उनका प्रेम उनको फील होता है कि गहरा हो रहा है। तो opposition is not always bad. हाँ, इस नियम को आप याद रखिएगा। दूसरी बात, परिवार वालों के अगेंस्ट जाने का साधना का पथ नहीं है। और एक हाउस होल्डर के लिए, एक पारिवारिक व्यक्ति के लिए यस, साधना करना कठिन है, क्योंकि विरोध हैं, ऑपोजिशंस हैं, आपने जीवन में बहुत सारे जंजाल बना रखे हैं, अब आपको उनको डील करना है। वो कर्म तो आप नहीं किए, आपने विवाह किया, घर वालों से कुछ एक्सपेक्टेशंस रखी, इसी तरह घर वाले भी आपसे कुछ एक्सपेक्टेशंस रखते हैं। तो हाउस होल्डर के लिए साधना पथ थोड़ा कठिन तो है। तो क्या किया जाए? पहला रूल, इस विरोध का विरोध मत करना, ये पहला नियम है। क्योंकि अगर विरोध का विरोध करने में लग गए तो ये ऊर्जा आप अपनी व्यय कर रहे हो, you wasting your life energy. Don't do that. Accept कर लो इस विरोध को और समझ लो, मान लो कि प्रकृति ने गठा है आप ही के भले के लिए, ताकि आपकी साधना में रिजॉल्व, लॉन्गिंग, जड़ें मजबूत हो पाएं। तो एक्सेप्ट दिस. माता पिता के प्रति, घर वालों के प्रति कोई निकार नकार ना हो, कोई नेगेटिव भाव ना हो हमारे हृदय में। ये पहला नियम। दूसरा नियम, अब घर परिवार के माहौल में साधना करना, ध्यान में बैठना, आप जो भी जिस भी साधना के पथ पे हैं, बहुत बार मौका नहीं मिलता, ये बात एकदम सत्य है और इसका हमें कुछ तोड़ चाहिए। रामकृष्ण परमहंसा, उनके ज़्यादातर जो भक्त थे, डिसाइपल्स थे, वो सब हाउस होल्डर्स थे। और रामकृष्ण एक ही बात बोलते थे उनको, हर महीने कम से कम दो तीन दिन का समय निकालो, जब आप उन दो तीन दिन फुल टाइम सारी ऊर्जा, सारा प्रयास, सारा समय अपनी साधना को देंगे। और तीस दिन में अगर आप दो दिन छुट्टी मांगते हो घर वालों से, तो मेरे देखे कोई घर वाले मना नहीं करेंगे इस बात के लिए। तो वो दिन, दो दिन निकालिए अपने जीवन में से हर महीने। जाओ किसी गुरु के पास, जाओ किसी गुरु के आश्रम, जाओ किसी नदी के पास, झरने के पास, जंगल में, पहाड़ में, जहाँ आपको सुविधा हो। और इन दो दिन याद करो अपनी साधना को, भीतर जाओ, गहरे जाओ, अपनी चेतना को किसी भी बाहर के विषय में मत लगने दो इन दो दिन।
और आप देखोगे कि ये दो दिन की हर महीने की साधना इतना बल देगी कि बाकी अट्ठाईस दिन आप परिवार में रहते हुए भी अपना समय निकाल लिया करोगे। जब जैसे ही आप आंख बंद करोगे, आप कनेक्टेड होगे अपनी साधना अपने परमात्मा के साथ। अगर आपने इस नियम को अपने जीवन में उतारा तो ये जो आज अपेरेंट दिखने वाले ऑपोजिशंस हैं, ये सब आपकी सपोर्ट में आने लगेंगे। आपको ये दिखने लगेगा कि कैसे इस सो कॉल्ड नेगेटिव ऑपोजिशन ने आपकी साधना को बल दिया है और इस बल के बिना साधना हो नहीं सकती। तो भीतर हृदय में धन्यवाद का भाव रखना इस इस ऑपोजिशन के प्रति और हर महीने अपने अपने पारिवारिक जीवन में से कम से कम दो दिन निकालना, जिन दो दिन आप सिर्फ और सिर्फ साधना में रत रहोगे, जिस साधना पथ पे भी आप चल रहे हो। और उन दो दिन कोशिश करना कि आप नेचर के पास के किसी स्थान पे हो, क्योंकि नेचर बहुत हील करता है आपको। आपको बहुत सारे सोए हुए अपने पुराने अनुभवों को जगाने में मदद करता है, आपको याद दिलाने में मदद करता है कि आपके भीतर भी उसी परमात्मा का स्वरूप विराजमान है। भूल गए वो बात अलग है, याद भी आ जाएगा। तो नेचर बहुत सहयोगी है वो याद दिलाने में, इसलिए दो दिन घर से बाहर नेचर के साथ, दैट्स द रूल. और साथ में थोड़ा सा एक जो तीसरा नियम है, specially for the house holders, आपका फोकस दिनचर्या पे बहुत सॉलिड हो, क्योंकि आप पे बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं घर परिवार का पालन पोषण करने के लिए, और समय तो लिमिटेड ही है हम सबके पास। अगर एक एक दिनचर्या को बड़ी निष्ठा से आपने नहीं साधा, नहीं अपनाया जीवन में, तो रोज़ आपको समय नहीं मिलेगा साधना के लिए, परमात्मा को याद करने के लिए। और अगर इस दिनचर्या को आपने ठीक से फॉर्मलाइज कर लिया, बिठा लिया जीवन में, तो आप देखोगे हर रोज़ आपको कुछ क्षण मिल जाएंगे जब आप भीतर की डुबकी लगा सकते हो, योग कर सकते हो, ध्यान कर सकते हो बिना किसी ऑपोजिशन के। तो रोज़ का एक नियम दिनचर्या से जुड़ा हुआ, और ये हर महीने का एक नियम, और ऑपोजिशंस का ऑपोजिशन ना होने का नियम, इन तीन चीज़ को साधोगे तो यही घर, यही परिवार जो आज ऑपोजिशन में है, कल सपोर्ट में आ जाएगा। करके देखें, मुझे लगता है कि दिस फार्मूला वर्क्स।
अनु जी पूछ रही हैं, पूना से, स्कूल टीचर हैं। मुझे साधना के मार्ग पर चलने का लाभ महसूस हुआ है। मेरी इच्छा रहती है कि मेरे घर वाले और पार्टनर भी इस मार्ग पर चलें और उनके जीवन में शांति आए, पर वो मेरी बात नहीं समझते, उल्टा मुझे ही गलत समझते हैं। उन्हें कैसे साधना की धारा से जोड़ूं, कृपा बताएं।
साधना के पथ पे जो सबसे पहली जो सबसे पहली गलती हर साधक करता है, वो दूसरों को समझाने की कोशिश करता है। इसमें एक पॉजिटिव भी है, एक नेगेटिव भी है। पॉजिटिव ये है कि आपके भीतर भाव है कि आपके प्रियजन भी इस जीवन के अद्भुत यात्रा का आनंद लें। This is positive. इसमें नेगेटिव ये है कि ये जो उनको आ, मनाने का, उनको जगाने का जो हम प्रयास करते हैं, ये प्रयास उनको बंद करने लगता है। कभी आपने देखा छोटे बच्चे को अगर आप बोलो कि सलाद खाओ, सलाद खाओ, आप जितना फोकस करेंगे कि हेल्दी सलाद खाओ, वो उतना उससे दूर भागेगा। इसका रीज़न ये है कि वो बच्चा आपको तो ग्रीन वेजिटेबल्स खाते हुए और एंजॉय करते हुए नहीं देख रहा, बट आप उसको पुश कर रहे हैं। इस पूरे जीवन में, इस पूरे जीवन में लर्निंग का एक बड़ा अद्भुत नियम है। हम ऑब्जर्वेशन से सीखते हैं, हम ऑब्जर्वेशन से इंस्पायर होते हैं, हम ऑब्जर्वेशन से ही प्रभावित होते हैं, प्रयास से नहीं। आपका सारा प्रयास स्वयं की चेतना को जगाने में रत रहे। आप ये चिंता छोड़ दो कि आपको अपने बच्चों को, परिवार के सदस्यों को साधना के पथ पे जोड़ना है, आप ये चिंता छोड़ दो। जिस दिन वो आपके भीतर आनंद देखेंगे, जिस दिन वो आपके भीतर शांति देखेंगे, जिस दिन वो आपके भीतर प्रेम देखेंगे, अनुभव करेंगे, जब वो, जिस दिन वो आपके भीतर अनुभव करेंगे कि आप जीवन को बहुत हँसते खेलते जीना सीख गई हैं, उस दिन वो स्वयं आके आपसे पूछेंगे कि हमें भी ये ध्यान का मार्ग सिखाओ, हमें भी अपनी साधना के बारे में बताओ, हमें भी अपने गुरु से मिलवाओ। ये आपको ऑब्जर्व करके होगा, ये पुश करके नहीं होगा। तो ये गलती ना करें। आप सारा फोकस, सारी चेतना, सारी ऊर्जा अपनी साधना में लगाओ, क्योंकि जो आप कर रहे हो वो रास्ता ठीक है, आपके लिए काम कर रहा है, आपको उसके फल मिल रहे हैं। धीरे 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 आप देखेंगे कि परिवार के लोग इंटरेस्टेड होने लगेंगे। मगर if you try to push, if you try to convince, तो वो दूर भागेंगे आपसे। तो एफर्ट मत करो पुश करने का, कन्विंस करने का। और ये बात याद रखना, इस जगत में, इस पृथ्वी पे कौन व्यक्ति कब साधना के प्रति प्रेरित होगा, ऑलमोस्ट वो तय है, ऑलमोस्ट वो तय है। आप प्रयास करो या ना करो, आप साधना के पथ पे चलने लगे। क्या किसी ने प्रयास किया था आपको इस पथ पे चलाने के लिए? नहीं, आपने कहीं से जीवन में आपको प्रेरणा मिली होगी और आप इस पथ पे चलने लगे। कहीं से आपके पूर्वजों का संस्कार आया आपके ऊपर और आप इस पथ पे चलने लगे। इसी तरह से जब आप इस साधना को अपने भीतर और गहरे उतारेंगी, आपके आसपास के प्रियजनों में ये संस्कार आपके थ्रू ट्रांसफ़र होने लगेगा। यस, ये संस्कार आपकी साधना के थ्रू आपके प्रियजनों में ना कहे भी ट्रांसफ़र होने लगेगा, क्योंकि ये खुशबू है ना, ये पहुंचेगी उन तक, और खुशबू के पहुंचते ही काम शुरू हो जाता है। हाँ, तो प्रयास मत करो, प्रयास स्वयं की साधना में रहे और परिवार में प्रेम बांटते रहो, आनंद बांटते रहो, शांति बांटते रहो और देखना इसका परिणाम। स्वयं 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 वो प्रेरित होंगे चलने के लिए, स्वयं आके पूछेंगे आपसे, स्वयं अपनी अपनी साधना के पथ पे चलने लगेंगे। ये नियम है। इसका एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ आपको। बुद्ध जब अपने घर से निकले तो अकेले निकले थे, क्योंकि उनको लगा कि कुछ तो आनंद मिसिंग है जो मिलेगा, और परिवार को ये बात तो समझ में नहीं आई। बट जब भीतर का फूल खिला और बुद्ध वापस लौट के उसी घर में आए, ऑपोजिशन नहीं मिला। बुद्ध के आभा मंडल को देख के, बुद्ध के कदमों को देख के, बुद्ध की खुशबू को देख के, बुद्ध की स्वयं की पत्नी, बुद्ध की स्वयं का के पुत्र, बुद्ध के स्वयं के पिता उनके शिष्य होने को तत्पर हो गए। बुद्ध के बिना कहे, बुद्ध ने कन्विंस नहीं किया जाके, कहने की ज़रूरत नहीं पड़े कि आप भी चलो साधना पे, ये तो बड़ा अच्छा मार्ग है। बुद्ध के प्रेजेंस से, उनकी खुशबू से ये होने लगा। तो अपने अंदर अपने परमात्मा को, अपने बुद्धत्व को जगाएं और उसका इम्पैक्ट आपके सभी प्रियजनों में कुछ समय में आपको स्वतः दिखने लगेगा, प्रयास की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। धन्यवाद।